सो, सबसे पहले हम बात करेंगे CDSL लिमिटेड के बारे में। अगर हम कल के दिन की बात करें तो लगभग दो से लेकर ढाई परसेंट की गिरावट, बाकी पिछले पांच दिनों की बात करें तो लगभग छह परसेंट डाउन, और टॉप लेवल से देखोगे तो यही गिरावट टॉप टू बॉटम आपको लगभग आठ से लेकर नौ परसेंट देखने को मिलेगी। यानी कि पिछले तीन चार दिनों में CDSL स्टॉक ने बहुत ही जोरदार गिरावट दिखाई और इसी गिरावट के बीच में आज के दिन इस कंपनी में और एक इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आया। और अगर हम उस न्यूज की बात करें दोस्तों तो शॉर्ट टाइम लॉन्ग टर्म दोनों के लिए ये नेगेटिव ही न्यूज है। तो क्या किसी के पास अगर ये CDSL स्टॉक है तो क्या इस नेगेटिव न्यूज के चलते तो क्या उनको डरना चाहिए? उसी के साथ इस नेगेटिव न्यूज का इंपैक्ट कितनी ज्यादा इस कंपनी में हो सकता है, इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में हो सकता है, तो उस पॉइंट को भी हम आगे जरूर कवर करेंगे। बट उससे पहले हम देख लेते हैं वो न्यूज क्या है। बट डायरेक्टली उस न्यूज के ऊपर जाने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि CDSL के बिजनेस मॉडल किस टाइप के हैं। और अगर हम CDSL के बिजनेस मॉडल की बात करें तो बहुत ही आसान है कि CDSL अपना सर्विस प्रोवाइड करता है, देख सकते हो कि provide service to all market participant. और कंपनी की अगर आप इनकम, इनकम सोर्स को भी देखोगे, कंपनी कहाँ कहाँ से अपना इनकम जनरेट करती है, तो वो भी आप देख सकते हो कि कंपनी के ब्रेकअप बाय रेवेन्यू। तो सबसे पहले तो सबसे पहले कंपनी एनुअल चार्जेस में लगभग 27% का इनकम आता है। दूसरा ट्रांजेक्शन फी जिनमें 25%, तीसरा ऑनलाइन डेटा चार्जेस जिसमें लगभग 17 टू 18%, और चौथा अदर इनकम जिनमें ढेरों सारी चीजें आ जाता, ढेरों सारे चीजें आ जाता है जो कि लगभग 17% के आसपास। बेसिकली जैसे मैंने अभी आपको दिखाया कि CDSL लिमिटेड मार्केट में अपना सर्विस प्रोवाइड करता है और उस सर्विस प्रोवाइड करने के लिए जो चार्जेस बनता है उससे रिलेटेड वो कुछ चार्ज कुछ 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 वो चार्ज करते हैं और उसी से रिलेटेड देख सकते हो कि कौन से कौन से चार्जेस से कंपनी कितना कितना इनकम करते हैं। और इसी चार्जेस से रिलेटेड दोस्तों सेबी के साइड से एक इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आया। और अगर हम उस न्यूज की बात करें तो सबसे पहले आप डेट देख सकते हो कि टेंथ में यानी कि कल के दिन की न्यूज आए। और इंपॉर्टेंट चीज है ये जो न्यूज है मार्केट क्लोज होने के बाद ही न्यूज है, जिसका इंपैक्ट शायद से आपको मंडे के दिन भी थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है। बट सबसे पहले देख लेते हैं वो भाई न्यूज क्या है। तो न्यूज आप देख सकते हो दोस्तों कि CDSL pleased to announce reducing in transaction charges as part of it of its ongoing effort to enhance investor experience in Indian capital market. The revised tariff will be effective from 1st June. So basically SEBI का ये अनाउंसमेंट है कि CDSL अभी तक जो आप चार्जेस पे करते आ रहे हो तो उस चार्जेस को आप थोड़े बहुत रिड्यूस करो, जिसके चलते ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टर बाजार में जुड़ पाए। और ये कब से करना है आपको, कब से अपने चार्जेस को कम करना है, तो फर्स्ट जून से यानी कि नेक्स्ट मंथ से।
और ये भी चीजें कंपनी ने मेंशन किया कि कहाँ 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 पे आपको अपना चार्जेस को कम करना है, तो देख सकते हो हाईलाइट किया गया है। सबसे पहले 50 बेसिस पॉइंट के ऊपर आप अपना चार्जेस को रिड्यूस करो, तो कहाँ पे debit transaction across all existing slab. दूसरा पॉइंट, उसमें भी आपको 25 बेसिस पॉइंट के हिसाब से आप अपना चार्जेस को रिड्यूस करो, कहाँ पे debit transaction and demat account से रिलेटेड। तीसरे पॉइंट, इसमें भी आप 25 बेसिस पॉइंट के हिसाब से अपना चार्जेस को रिड्यूस करो, कहाँ पे, तो म्यूचुअल फंड में। चौथा, additional discount 25 basis point debit transaction ये बॉन्ड में। तो ये सारे कैटेगरी में जो आप अभी तक चार्ज पे करते आ रहे हो, तो उस चार्जेस में से थोड़े से पॉइंट पॉइंट पे आप थोड़ा अपना चार्जेस को रिड्यूस करो। तो ये कैसे न्यूज़ है? ऑब्वियसली कोई भी कंपनी, जिस कंपनी के मेन ही बिजनेस है, चार्जेस से कंपनी के पूरा इनकम आता है, और उसी चार्जेस को अगर आप कम करते हो, भले कितने बेसिस पॉइंट की क्यों ना हो, थोड़े से भी, तो उस कंपनी के ग्रोथ के लिए, कंपनी के इनकम के लिए वो नेगेटिव न्यूज होता है, शॉर्ट टाइम लॉन्ग टाइम दोनों के लिए। तो कि इससे बहुत ज्यादा डरना चाहिए? तो बिल्कुल भी नहीं। ऐसा क्यों? क्योंकि सबसे पहले ये जो, जो टैरिफ में फिर जो चार्जेस में उन्होंने थोड़ा चेंजेस किया, जो कम किया, रिड्यूसिंग किया, तो उसके पीछे का रीजन क्या है, मेन मोटिव क्या है? To enhance investor experience in Indian capital market, यानी कि ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टर बाजार में जुड़ पाए। तो मान लो पहले, पहले रफली 10 करोड़ लोग बाजार में अभी मार्केट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मान लो इस चार्जेस को कम करने के चलते ये 15 करोड़ डेटा हो जाता है, तो ऑलरेडी आपका जो पार्टिसिपेंट मार्केट का ऑलरेडी 50% जंप हो चुका है। पहले 10 करोड़ थे, अभी 15 करोड़। तो अगर आप चार्जेस कम भी कर देते हो तो इतने क्वांटिटी नंबर आपके पास आ जाएगा इन्वेस्टर, जो कि आप इस चीज को आराम से भरपाई कर लोगे। लेकिन फिर भी शॉर्ट टाइम के लिए छोटा मोटा नेगेटिव न्यूज तो जरूर है, बट जैसे मैंने कहा इतने बड़े नेगेटिव न्यूज नहीं है जो कि इसके चलते आपको कोई भी मतलब डरने की जरूरत है। तो इसके चलते ज्यादा बिल्कुल भी पैनिक करने की जरूरत है नहीं, पर इतना जरूर है कि जैसे मैंने कहा शॉर्ट टाइम के लिए एक नेगेटिव पॉइंट तो जरूर है, क्योंकि वैसे भी देखो स्टॉक पिछले एक साल से बहुत अच्छा कर रहा था, आज भी 103% के प्रॉफिट और पांच पांच साल में आठ सौ, आठ सौ परसेंट। बस उससे भी इंपॉर्टेंट चीज समहाउ 2000 को अभी वो 2000 के ऊपर ही है स्टॉक, बट इस प्रकार के नेगेटिव न्यूज आना तो जो पॉजिटिव मोमेंटम बना था उसको थोड़ा सा वो रोक सकता है। तो देखते आ, क्या ये रिएक्शन पहले हो चुका, क्योंकि ये जो न्यूज है मार्केट क्लोज होने के बाद है, तो क्या फिर से मंडे के दिन थोड़ा बहुत इसके प्रति नेगेटिव रिएक्शन होगा? तो इसके लिए चाहो तो cdsl को अपना फोकस बना के रख सकते हो, बट एज अ इन्वेस्टर बिल्कुल भी आपको चिंता करने की जरूरत है नहीं। कंपनी इस चीजों को वो जरूर भरपाई मतलब भरपाई कर लेंगे, जरूर इस चीज को वो कवर कर लेंगे और ये कंपनी लंबी अवधि में अच्छे करने वाले हैं। तो अगर आपके पास cdsl है आप जरूर बने रह सकते हो। दूसरा स्टॉक की बात करें तो bse limited. So bse limited की बात करें, ये भी स्टॉक आप देख सकते हो कि धीमे धीमे नंबर के बाद एक अच्छे खासे प्रेशर देखने को मिल रहा है। अगर हम कल के दिन की भी बात करें तो दो सवा दो परसेंट डाउन, पांच दिन में छह साढ़े छह परसेंट, महीने भर में रफली देखोगे तो छह परसेंट और टॉप से देखोगे तो 17 टू 18 परसेंट। तो क्या सबसे पहले ये जो गिरावट स्टॉक में हो रहा है तो उसके पीछे का रीजन भी आपको पता है कि जो सेबी के साथ से जो नेगेटिव न्यूज़ निकल के आया था, मतलब नेगेटिव तो नहीं, जो जेन्युइन न्यूज़ था कि अभी तक जो आप चार्जेस पे करते आ रहे हो 2007 से लेकर 2023-24 तक कि भाई आप प्रीमियम वैल्यू के ऊपर अपना रेगुलेटरी फी देते आ रहे हो, उसको प्रीमियम नहीं नोशनल वैल्यू के ऊपर देना चाहिए, और जो अभी तक आपने दिया नहीं तो उसके ऊपर जो भी बाकी एडिशनल अमाउंट है उसको भी पे करो, प्लस जीएसटी दो, प्लस 15% की इंटरेस्ट दो। उसके बाद जो स्टॉक में फटका लगा, फिर समहाउ मैनेज कर रहा था, उसके बाद क्वार्टर फोर के नंबर आए तो क्वार्टर फोर के नंबर भी सेल्स अच्छे थे, बट वही जो 170 करोड़ के जो प्रोविजन कंपनी ने किया, यानी कि जो रेगुलेटरी फीस सेबी को देना है वो पहले से उन्होंने प्रोविजन बना के रखा है, जिसके चलते कंपनी के डायरेक्टली प्रॉफिट में इंपैक्ट डाला है, तो प्रॉफिट गिरा है तो स्टॉक प्राइस में भी उसके बाद हमें थोड़ा बहुत प्रेशर देखने को मिल रहा है। तो उसी से रिलेटेड दोस्तों एक छोटा सा लाइकली एक इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आया है, और अगर हम उस न्यूज की बात करें तो आप देख सकते हो रिपोर्ट के जरिए न्यूज है कि सेबी अप्रोच कर रहे हैं किसको, सॉरी बीएसई अप्रोच कर रहे हैं किसको, सेबी को, कि आपने जो हाल ही में इनको पर रेगुलेटरी फीस से रिलेटेड जो इशू बताए थे कि नोशनल वैल्यू के ऊपर आपको चार्जेस टर्नओवर फी देना है, तो उसको प्लीज एक बार रिकंसिडर करो, क्योंकि ये जो अमाउंट है बहुत बड़ा अमाउंट है। तो क्या आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या इसके चलते कंपनी के क्वार्टर फोर में भी बहुत ज्यादा इंपैक्ट हुआ है, तो क्या ये सेबी इस बीएसई के कहने पे क्या फिर से इस चीज को रिकंसिडर करेंगे? आपको क्या लगता है? आप चाहो तो इसको कमेंट सेक्शन में जरूर अपना ओपिनियन शेयर कर सकते हो। अब आ जाते हैं स्टॉक प्राइस के ऊपर। तो ये स्टॉक अभी टॉप लेवल से जैसे मैंने दिखाया कि 17 टू 18 परसेंट डाउन है। तो क्या था फ्रेश बाय, जिन्होंने अभी तक फ्रेश बाइंग किया नहीं, वो नंबर के लिए वेट कर रहे थे, तो नंबर फाइनली आ चुका है, नंबर लॉन्ग टाइम के लिए अच्छे थे। तो क्या इस गिरावट में क्या पार्टिसिपेट करना चाहिए? तो सबसे पहले एक चीज कहना चाहूँ, क्या ये जो बीएसई लिमिटेड कंपनी, क्या ये कंपनी आपको अच्छी लगती है? अगर आपको अच्छी लगती है और आपको ज्यादा रिस्क लेना है तो चाहो तो 18% डिस्काउंट में एक स्टॉल लगा, एक स्टॉल लगा के चल सकते हो लॉन्ग टाइम के हिसाब से। और दूसरा, किसी को थोड़ा सेफली जाना है तो आपको आज भी पता है कि स्टॉक एक एक साल में, ऐसे नहीं कि कोई बहुत ज्यादा गिरा है, कोई स्टॉक आपको आज भी देखोगे एक साल वाले के पास 400% के प्रॉफिट और पांच पांच साल में 1200-1300%, उसके कंपेयर में ये गिरावट कुछ भी नहीं। लेकिन फिर भी किसी को जाना है और थोड़ा किसी को कम रिस्क लेना है तो स्टॉक एक ऐसे लेवल पे अटका हुआ है जो कि बीच में, बीच में मतलब अगर आप इसके टेक्निकल को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि 2750 को कल के दिन इसने ब्रेकडाउन दिया था। अगर वो इसी नीचे सस्टेन करे तो सीधा 2500 तक, यानी कि और भी स्टॉक में 5-7% की एक्स्ट्रा गिरावट हो सकता है। तो किसी को अगर पेशेंस, बहुत ज़्यादा पेशेंस रख सकता है तो अगर 2500 पे कभी नहीं अगर आता है, मान लो मंडे के दिन आता है, ट्यूसडे के दिन आता है, तब चाहो, तब भी चाहो तो आप एक इंस्टॉलमेंट लगा सकते हो, तब भी स्टॉक की गिरावट लगभग 23 से लेकर 24% कंप्लीट हो जाएगा। तब भी चाहो तो आप इस सपोर्ट लेवल पे आराम से इसके बारे में बाय करना है, नहीं करना है, कितने स्टॉल में लगाना है, जरूर कंसिडर कर सकते हो।
किसी को अगर सेफली जाना है तो, और किसी को अदरवाइज वैसे रैंडमली जाना है वो तो चाहे कभी भी बाय कर सकते हैं, चाहे वो अठारह परसेंट गिरे। बहुत सारे लोग तो ऐसे भी है जो कि बत्तीस सौ पचास पर टॉप पे बाय किया होगा, तो टॉप पे बाय करना गलत नहीं है, बट विदाउट लॉजिक के साथ बाय करोगे तो फिर होल्ड करना आपके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो जाएगा। हाँ, तो किसी को जाना है, कंपनी अच्छी लगती है तो थोड़े पेशेंस दिखाओगे तो अगर आपको पच्चीस सौ के आसपास मिले तो आप चाहो तो इसके बारे में एक इंस्टॉलमेंट लगाने के बारे में जरूर कंसिडर कर सकते हो। नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट बाईस सौ पचास, तीसरा इंस्टॉलमेंट दो हज़ार। अगर इस प्रकार से एवरेज करते जाओगे तो अच्छे खासा आपका एवरेज प्राइम भी बच जाएगा और हर गिरावट का आप अच्छे खासे फायदा भी उठा सकते हो। आखिरी स्टॉक की बात करें और एक दमदार company so Angel One limited. So Angel One की बात करें तो बहुत दिन बाद जाके एक छोटे मोटे तेजी हमें देखने को मिला दो सवा दो परसेंट की, और इंपॉर्टेंट चीज है वो तेजी टिका भी है। बाकी दिन कैसा था कि तेजी आता था बट इंपॉर्टेंट चीज तेजी तुरंत उसी दिन स्टॉक में वो हमें गिरते हुए देखने को मिल जाता है। बट अच्छी बात है कि फ्राइडे के दिन तेजी भी आया दो परसेंट को, तो वो तेजी टिका भी। बट इससे खुश नहीं होना है क्योंकि आज भी देखो ये तेजी दूर दूर तक आपको नजर भी नहीं आएगा, मतलब स्टॉक आज भी टॉप लेवल से, मतलब ये कमबैक ये तेजी कुछ भी नहीं है इसकी गिरावट के सामने, और आज भी पैंतीस से लेकर चालीस परसेंट डाउन है। तो क्या करना चाहिए, तो नॉर्मल गिरावट है दोस्तों। दो, मैं आपको हमेशा एक चीज बताता रहता हूँ कि, कि हर स्टॉक कभी न कभी गिरने वाला है, बस उस गिरावट को देखो। दो गिरावट होते हैं, एक, एक होते है सीरियस गिरावट, एक होता है नॉर्मल गिरावट। और इस स्टॉक में जो गिरावट हो ये वाला, ये नॉर्मल गिरावट है। क्यों? ये गिरावट यहाँ पे हुआ था, यहाँ पे हुआ था, यहाँ पे हुआ था, शुरुआत का टाइम यहाँ पे हुआ था। क्यों? क्योंकि कभी ना कभी रीजन बन जाता है, इतने प्रॉफिट बना के देता है, ऊपर से मिड कैप कंपनी है तो ऑटोमेटिकली इस प्रकार की गिरावट हो ही जाता है। तो उससे पैनिक मत करना, कंपनी दमदार है, सॉलिड है, ब्रोकिंग इंडस्ट्री में सबसे बेस्ट प्रॉफिट दे रहे हैं, और आगे भी मैनेजमेंट के मानना है कि कंपनी आगे भी इसी प्रकार के अपने परफॉर्मेंस को वो कंटिन्यू रखने वाले हैं। तो अगर आपके पास है, आप चाहो तो स्टॉक को लॉस में भी आराम से बने रह सकते हो, टाइम लगेगा बट ये रिकवर लॉन्ग टाइम में जरूर करेगा। तो अगर किसी के पास नहीं है, वो चाहे तो अगर आपको ब्रोकिंग इंडस्ट्री में जाना है तो लिस्टिंग के हिसाब से ये सबसे बेस्ट प्रॉफिट दे रहे हैं। तो अगर आप चाहो तो Angel One के बारे में जरूर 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 कंसिडर कर सकते हो।